हालो दोस्तों स्वागत है आपको हमारी यूट्यूब चैनल अजाद वाइस में उम्मित करता हूं और सबस्चा होंगे दोस्तों मैं ट्रेनेश का एक काम किया हूं जो आप लोगी से कुछ रिलेटर पूछ सकते हैं और पूरा वीडियो देखिये तो मैं बतलाओंगा आप ल सलोप रखते हैं इसमें डिरेनेश का स्वेल पाइप में और वेस्ट वैम में सम रखते हैं और अपना जो इंडियान डबलू सी है सब पहले से फीट हो गया है टोलेट लगाने के लिए इधर तीन इंडियान है उदर चार्ज को माट डबलू सी है वेस्टन और यह जो मैंने इंडियन को मोड रहेगा टोलेट और यह जो सलोप है एक मीटर पर एक संटी के सलोप रखते हैं चार इंच का पाइप है और अभी पूरा फिनिसिंग काम हो जाएगा तो मैं वीडियो अप्लोड करूंगा तो आगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगेगा तो ला इन टाइम सलोप पराबर चेक करते रहिएगा अभी मेरे फिटिंग हो गया पहले से तो उसके बाद ऐसे गल्फ में काम होता है सौधी में सौधी में फिटिंग वाइज स्कूल में काम हुआ है कला कि छार इंच का पाइप ऐसके टोटल और यह जो 50 का पाईप है जितना हिस अब हवा निकालने के लिए लगा गया है जब हावा निकलेगा तो लिग जाम नहीं होगा लाइन इसके लिए पचास का पाइब में हावा लगाएंगे अगला वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे इसका फिटिंग किया जाता है यह जो पचास का पाइब यह सब हावा वेंट का बोलते हैं इसको और यहां प तो तो का वेस्टवाई फैस यह फैइक इसको इंगलिस मीशवाई बोलते हैं और वेस्टवाई बोलता है और एक जो बीच में पॉइंट है कि लिए रखा गया है मालने यह कभी लाइन चुक आप हो जाए तो उसको खोल के फिर लाइन पूरा सही करने के लिए पाइप डालकि जो कब और जाएगा यह बीच होला लाइन जो सबसे आगया है यह फ्लोट ट्रेन है उदर कभी फ्लोट ट्रेन लगएगा बाद में और यह जो 50 कप आप हावर निकालने के लिए है जिसमें 50 कप पर से हावर निकलने के लिए यह पाइप लगाते है यहां पे और एस ए desse हयाँ पर है एवी फञोड ड्रेइन है और आगे जए पाइफ है जो किलिए नॉट है मने लिए लाइन कभी इधर से चोग हो जाएगा तो धर से खोल एक है कि इसको कि सके अंदर 25 के तार डाल के इसको सब्सकर देंगे तुचकोप से हो जाएगा फ्यूचर में कभी प्रोब्लम होगा तो और हावा का पाइप हर पॉइंट के पास लगाना चाहिए जैसे हावा पास होता रहेगा लाइन में लाइन पूरा बराबर रहेगा जोक अप नहीं होगा ज्याद लाइन कि यहां पर पूरा जो पचास का पाइप है सब वेट का है और डॉल सी का है और एसल हावा निकलने से पाइप जाम नहीं होता है और बराबर पानी निकलता रहता है यहां पर आगे जो है यहां पर एकदम ओ चेंबर बनेगा और यहां पर भी अर आजम रहेंगा उपर से राज यहीं वभी वीडियो इसको कॉंक्रेट करेंगे कानी के बाद फिर इसका रोम बनेगा रोम बने का फिर इसका फिटिंग होगा। अगला पूरा वीडियो देखने के लिए आप आप चैनल को स्ब्स्क्राइब करें यह अपलोड कर ओंगा। यहां पर चारेंज को पूरा लाइन है सलोप एक मीटर पे एक सेंटी का होना चाहिए इससे ज्यादा रखने फिर सलोप पानी निकल जाएगा कच्रा रूप जाएगा तो फिर लाइन चोक आफ हो जाएगा ज्यादा सलोप रखने से अच्छा नहीं होता है चुक अपने के ज्यादा चांस रहता है ज्यादा स्लोप में भी और ज्यादा कम में भी इसलिए एक मीटर फी एक सेंटी का स्लोप रहेंगे तो बहतर रहेगा यहां पर जो है चारिंज के कि लिए नाउट है सबसे आगया और यह हैं डबली सी का पॉइंट और जो बीच वाल पॉइंट है और एक लिन आउट लाइन चुक अफ होने के बाद उसको सही करने के लिए पाइब डाल के या केबल डाल के कुछ भी तो चुक अफ हो जाएगा तो उसको सही कर सकते हैं फ्यूचर में दोस्तों आपको वीडियो हमारे का इसा लगा अगर अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा और हमारे चैनल का सब्सक्राइब करिएगा मैं पलंबर से रिलेटेड वीडियो अफ्लोड करता रहता हूं आप कुछ भी हमसे कमेंट करके पलंबर के बारे में पुछ सकते हैं अगला वीडियो इससे इसके बाद जो वेंट का काम होगा तो मैं अफ्लोड करूंगा तो पूरे वीडियो देखिएगा तो वीडियो अच्छा लगएगा तो लाइक करिएगा कि स्वेल पाइफ फिटिंग करते टाइम नबे डिगरी ना लगाएं यह बोल ना लगाएं चार इंच का तीन इंच का उस से लाइन ज्यादा चपफ होने का चांस रहता है सबसे ज्यादा है फुट्टी फाइफ का योज करें और वाई का योज करें थैंक्यू तो शूमच हुआ है